नमस्कार, मैं हूं सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi News. Shaka Samvat 1946, Vikram Samvat 2081, आज ज्येष्ठ मास के शुक्ल पक्ष की Chaturdashi तिथि और दिन गुरुवार है। तदनुसार अंग्रेजी तारीख 20 जून सन 2024। सबसे पहले आज के मुख्य समाचार। दो दिन पहले हुआ UGC-NET exam रद्द, पेपर में गड़बड़ी के शक के चलते लिया ये फैसला, जांच सीबीआई को सौंपी। सरकार ने 14 खरीफ फसलों का न्यूनतम समर्थन मूल्य बढ़ाया, धान की एमएसपी एक सौ सत्रह रुपये बढ़ाकर तेईस सौ रुपये की, तो वहीं तुअर दाल में पाँच सौ पचास रुपये का इजाफा। बताएंगे पूरी अपडेट। किरण चौधरी ने बेटी श्रुति संग थामा बीजेपी का दामन, बताई कांग्रेस छोड़ने की असल वजह। राव दान सिंह ने किरण चौधरी को बताया भीतरघाती, बीजेपी से मिली भगत पर दिया ये बयान। दिल्ली यूनिवर्सिटी में आई विभिन्न पदों पर भर्ती, बताएंगे पूरी अपडेट। नूंह में बनेगा सौ बिस्तर का अस्पताल, एक सौ छप्पन करोड़ की लागत से बनेगा छह मंजिला अस्पताल, राज्य सरकार ने दी बड़ी सौगात। हरियाणा के नीरज चोपड़ा ने फिर रचा इतिहास, फिनलैंड में जीता गोल्ड मेडल। किरण चौधरी के बीजेपी ज्वाइन करने पर कुमारी शैलजा ने दी प्रतिक्रिया, पूर्व सीएम हुड्डा पर साधा निशाना। हरियाणा में जमीनों की रजिस्ट्री को लेकर बड़ा फैसला, सीएम सैनी ने किया ये फैसला। और हरियाणा में श्रमिकों के लिए खोला सौगातों को पिटारा, एक लाख से अधिक श्रमिकों को मिलेंगी ये बड़ी सौगातें, बताएंगे पूरी अपडेट। और अब खबरें विस्तार से। हरियाणा में देर रात कई जगहों पर धूल भरी आंधी और बूंदाबांदी से गर्मी से राहत मिली है। कुरुक्षेत्र पानीपत क्षेत्र में बारिश दर्ज की गई है, तो वहीं रोहतक में धूल भरी आंधी चली है। बूंदाबांदी के बाद भीषण गर्मी से राहत मिली है। कुरुक्षेत्र में कई जगह पर हल्की बारिश दर्ज की गई है, तो वहीं कई जगह बूंदाबांदी रात करीब दस बजे तक जारी थी। उत्तर पर्वतीय क्षेत्रों में एक नया पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होने जा रहा है। इसके असर से गुरुवार को गरज चमक के साथ चालीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से धूल भरी हवाएं चलेंगी। इसे लेकर भारतीय मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी कर दिया है। मौसम में इस बदलाव के कारण वीरवार को बादलवाई और तीस से चालीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से अंदर चलने और गरज चमक के साथ हल्की बारिश की संभावना जताई गई है। नौकरी का सपना रखने वाले युवाओं के लिए एक खुशखबरी है। आपको बता दें कि the college of vocational studies यानी सीवीएस यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली यानी दिल्ली यूनिवर्सिटी की तरफ से विभिन्न नॉन टीचिंग पदों पर भर्ती के लिए आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। आवेदन करने की आखिरी तारीख 30 जून 2024 है। लाइब्रेरियन के पदों के लिए उम्मीदवार लाइब्रेरी साइंस में पोस्ट ग्रेजुएट होने चाहिए तथा नेट या पीएचडी हो। वहीं सेक्शन ऑफिसर के लिए इन पदों के लिए उम्मीदवार ग्रेजुएट हो तथा उसके पास छह महीने का कंप्यूटर कोर्स होना चाहिए। वहीं सीनियर पर्सनल असिस्टेंट के लिए उम्मीदवार ग्रेजुएट तथा स्टेनो होना चाहिए तथा उसे तीन साल का कार्य अनुभव भी होना चाहिए। तो वहीं सीनियर असिस्टेंट के लिए आवेदक ग्रेजुएट होना चाहिए तथा उसे कंप्यूटर का ज्ञान होना चाहिए। वहीं लाइब्रेरी अटेंडेंट के लिए आवेदक दसवीं पास होने चाहिए तथा उनके पास लाइब्रेरी साइंस का सर्टिफिकेट होना चाहिए। इन पदों के लिए उम्मीदवारों को ऑनलाइन आवेदन करने होंगे।
पूर्व मुख्यमंत्री स्वर्गीय चौधरी बंसीलाल के पुत्र वधु एवं तोशाम से विधायक किरण चौधरी के कांग्रेस पार्टी छोड़कर बीजेपी ज्वाइन करने पर हरियाणा की राजनीति में भूचाल मचा हुआ है। कांग्रेस पार्टी के कई नेता उनके इस फैसले का समर्थन कर रहे हैं, तो वहीं कई नेता इसे पार्टी के लिए शुभ संकेत मान रहे हैं। राव दान सिंह ने किरण चौधरी पर निशाना साधते हुए कहा कि ये कई सालों से बीजेपी के साथ मिलीभगत की राजनीति करती आ रही है। आप पिछले राज्यसभा चुनाव का उदाहरण देख लो, जहाँ हमारे कैंडिडेट को एक वोट से हार का सामना करना पड़ा था। इस हार के लिए भी पार्टी ने उन्हें ही सीधे तौर पर जिम्मेदार ठहराया था, लेकिन इसके बावजूद भी बीजेपी के प्रति उनका लगाव जारी रहा। उन्होंने कहा कि इस लोकसभा चुनाव में भी जितना भीतरघात वो कर सकती थी उसने किया है। हरियाणा के सीएम Nayab Saini ने मीडिया से बातचीत करते हुए उन्होंने रणजीत चौटाला के मंत्रिमंडल में बने रहने को लेकर अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त की है। रणजीत चौटाला को कांग्रेस प्रत्याशी जयप्रकाश उर्फ जेपी के हाथों हार का सामना करना पड़ा था। रणजीत चौटाला की हार के बाद चर्चा जोर पकड़ रही थी कि शायद चौटाला अब सैनी सरकार मंत्रिमंडल का हिस्सा न रहे, क्योंकि उनके पास अब विधायक पद नहीं है। इस तरह की चर्चाओं पर विराम लगाते हुए मुख्यमंत्री सैनी ने कहा कि बिना विधायक बने भी वो छह महीने तक मंत्री पद पर रह सकते हैं। रणजीत चौटाला जी हमारे आदरणीय हैं, उनका मार्गदर्शन पार्टी को मिलता रहेगा। पूर्व मुख्यमंत्री स्वर्गीय चौधरी बंसीलाल की पुत्र वधु एवं तोशाम से विधायक किरण चौधरी द्वारा कांग्रेस पार्टी छोड़ने पर सिरसा लोकसभा क्षेत्र से नवनिर्वाचित सांसद कुमारी शैलजा की प्रतिक्रिया भी सामने आई है। उन्होंने कहा कि किरण चौधरी की नाराजगी स्वाभाविक है और उन्हें मनाना चाहिए था। मैं उनके संपर्क में हूं, लेकिन जिस हिसाब से लोकसभा चुनाव में टिकट वितरण हुआ उससे लगता है कि टिकट कटने के बाद ही उन्होंने ऐसा कदम उठाया है। कुमारी शैलजा ने कहा कि चौधरी बंसीलाल की राजनीतिक विरासत को आगे बढ़ा रही किरण चौधरी का प्रदेश की राजनीति में बहुत बड़ा कद रहा है। उनकी बेटी श्रुति चौधरी भी पूर्व में सांसद रही हैं, उन्हें नजरअंदाज करने का फैसला पार्टी के लिए नुकसानदायक साबित होगा। बगैर नाम लिए पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा पर निशाना साधते हुए कुमारी शैलजा ने कहा कि दूसरे दलों के या फिर या असक्रिय लोगों को पार्टी के साथ जोड़कर वह क्या साबित करना चाहते हैं, अपनी पार्टी को संभालना पहली प्राथमिकता होनी चाहिए। पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट ने हरियाणा के ग्रुप सी और ग्रुप डी में दिए जाने वाले सामाजिक आर्थिक मानदंड के पांच अंकों को संविधान के खिलाफ बताते हुए रद्द कर दिया है। अब हरियाणा सरकार की भर्तियों के लिए हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन यानी एचएसएससी ने हाईकोर्ट के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में अपील दायर कर दी है। हरियाणा एसएससी की तरफ से इस मामले में चार अपीलें दायर की गई हैं। सुप्रीम कोर्ट की डबल बेंच जस्टिस विक्रमनाथ और जस्टिस एस बी एन भट्टी ने इस मामले की सुनवाई की है। हरियाणा सरकार ने अब सुनवाई के लिए वक्त मांगा है। हरियाणा सरकार ने कहा है कि मामले की सुनवाई शुक्रवार तक के लिए टाल दी जाए। जस्टिस विक्रमनाथ ने कहा कि सभी याचिकाओं को एक साथ सूचीबद्ध करके सोमवार को सुनवाई की तारीख तय की जाए, यानी अब इस मामले की सुनवाई सोमवार को होने जा रही है। लोकसभा चुनाव में शून्य से पांच सीटों का सफर तय करने वाली हरियाणा कांग्रेस को विधानसभा चुनाव से ठीक पहले 440 वोल्टेज का बड़ा झटका लगा है। पूर्व मुख्यमंत्री चौधरी बंसीलाल की पुत्र वधु एवं तोशाम से कांग्रेस विधायक किरण चौधरी ने अपनी बेटी श्रुति चौधरी समेत भारतीय जनता पार्टी यानी बीजेपी का दामन थाम लिया है। उन्होंने आरोप लगाया था कि पार्टी की प्रदेश इकाई को निजी जागीर की तरह चलाया जा रहा है। उनका परोक्ष रूप से इशारा पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा की तरफ था।
बीजेपी ज्वाइन करने के बाद किरण चौधरी ने कहा कि पिछले कुछ सालों से मैंने देखा है कि हरियाणा कांग्रेस एक व्यक्ति केंद्रित पार्टी बन गई है। वे नहीं चाहते थे कि कांग्रेस पार्टी आगे बढ़े, उनकी वजह से बड़े बड़े नेता पार्टी छोड़ गए हैं। मैंने यह कदम इसलिए उठाया ताकि यह सुनिश्चित हो सके कि मेरे कार्यकर्ताओं को उनका हक और समान अधिकार मिल सके। वहीं इस मौके पर केंद्रीय मंत्री मनोहर लाल खट्टर ने कहा कि आज का दिन हमारे लिए बहुत ऐतिहासिक है। कांग्रेस के लिए कई सालों तक काम करने वाली दो प्रमुख शख्सियत आज हमारी पार्टी में शामिल हुई है। मैं उनका स्वागत करता हूं। हम हरियाणा को मजबूत करने के लिए काम करेंगे। हरियाणा में अप्रैल के महीने में लोकसभा चुनाव के चलते आचार संहिता लग गई थी, जिस कारण कलेक्टर रेट रिवाइज नहीं हो पाए थे। आचार संहिता हटने के साथ ही यह प्रस्ताव मुख्यमंत्री सैनी के पास भेजा गया, लेकिन उन्होंने इसे सिरे से नकार कर दिया। साथ ही सभी जिलों में अब पुराने रेटों पर जमीनों की रजिस्ट्री करने के निर्देश जारी कर दिए हैं। बता दें कि स्थानीय प्रशासन की तरफ से प्रदेश के रोहतक, गुरुग्राम, फरीदाबाद, पलवल, बहादुरगढ़, सोनीपत, करनाल और पानीपत जिलों में बीस प्रतिशत तक कलेक्टर रेट बढ़ाने का प्रस्ताव भेजा गया था। हरियाणा समेत उत्तर भारत के सभी राज्यों में जबरदस्त गर्मी पड़ रही है। ऐसे मौसम में जो यात्री हरियाणा रोडवेज की बसों से एक स्थान से दूसरे स्थान पर यात्रा करते हैं, उनके लिए परिवहन विभाग ने सराहनीय पहल की है। दरअसल अब से हरियाणा रोडवेज की बसों में यात्रा करने वाले यात्रियों को बस में ही पीने के ठंडे पानी की सुविधा प्रदान की जाएगी। इसके लिए निदेशक राज्य परिवहन हरियाणा द्वारा आधिकारिक पत्र भी जारी कर दिया गया है। मौसम विभाग द्वारा मानसून के अट्ठाईस जून से प्रदेश में दाखिल होने की संभावनाएं बताई गई है। हरियाणा के श्रमिकों के कल्याणार्थ चलाई जा रही योजनाओं का लाभ देने के लिए सरकार द्वारा जींद में राज्य स्तरीय श्रमिक जागरूकता एवं सम्मान समारोह का आयोजन किया गया, जिसमें मुख्यमंत्री Nayab Saini ने बतौर मुख्य अतिथि शिरकत की। इस समारोह में मुख्यमंत्री ने 18 योजनाओं के तहत कुल एक लाख दो हजार छह सौ उनतीस श्रमिकों को उन्यासी दशमलव छह नौ करोड़ रुपए के लाभ की राशि सीधे उनके खातों में जारी की। समारोह में मुख्यमंत्री ने सांकेतिक रूप से विभिन्न योजनाओं के लिए लाभार्थियों को चेक वितरित किए और बेटियों को इलेक्ट्रिक स्कूटी की चाबी भी सौंपी। इस दौरान मुख्यमंत्री ने दो नई योजनाओं नाम तय मुख्यमंत्री श्रमिक पंजीकरण प्रोत्साहन योजना और कन्यादान एवं विवाह सहायता योजना की भी शुरुआत की। साथ ही कन्यादान एवं विवाह सहायता योजना के तहत श्रमिकों को उनकी बेटियों की शादी के लिए एक लाख एक हजार रुपए की राशि भी दी जाएगी, जिसमें से पिचहत्तर परसेंट राशि विवाह के तीन दिन पहले मिलेगी। मुख्यमंत्री ने श्रमिकों के लिए घोषणा करते हुए कहा कि मुख्यमंत्री तीर्थ दर्शन योजना के तहत श्रमिकों को अयोध्या दर्शन भी करवाया जाएगा। केंद्र सरकार ने 19 जून बुधवार को UGC-NET की परीक्षा रद्द कर दी है। यह परीक्षा एक दिन पहले यानी 18 जून मंगलवार को हुई थी। दो शिफ्ट में ओएमआर यानी पेन और पेपर मोड में आयोजित की गई थी। 19 जून को विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यानी यूजीसी को परीक्षा के बारे में गृह मंत्रालय के Indian cyber crime coordination centre से परीक्षा में गड़बड़ी के इनपुट्स मिले थे। शिक्षा मंत्रालय ने कहा था कि प्रथम दृष्टया यह संकेत मिला है कि परीक्षा कराने में ईमानदारी नहीं बरती गई। इसके बाद शिक्षा मंत्रालय ने परीक्षा प्रक्रिया की पारदर्शिता सुनिश्चित करने के लिए इसे रद्द करने का आदेश नेशनल टेस्टिंग एजेंसी यानी एनटीए को दिया। अब नए सिरे से परीक्षा होगी, इसकी जानकारी अलग से शेयर की जाएगी। केंद्र ने जांच के लिए मामला सीबीआई को सौंप दिया है। आपको यहां पर बताते चलें कि UGC-NET exam देश भर की यूनिवर्सिटीज में PhD admissions, junior research fellowship यानी जेआरएफ और असिस्टेंट प्रोफेसर के पद के लिए होता है।
UGC-NET exam रद्द होने पर कांग्रेस ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर कहा, मोदी सरकार युवाओं के भविष्य के साथ खिलवाड़ कर रही है। कल देश के विभिन्न शहरों में UGC-NET की परीक्षा कराई गई। आज पेपर लीक के शक में परीक्षा रद्द कर दी गई। पहले नीट का पेपर लीक हुआ और अब UGC-NET का। मोदी सरकार पेपर लीक सरकार बन गई है। वहीं कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा ने कहा कि भाजपा सरकार का लीक तंत्र व लचर तंत्र युवाओं के लिए घातक है। नीट परीक्षा में हुए घपले की खबरों के बाद अब अठारह जून को ही नेट की परीक्षा भी गड़बड़ियों की आशंका के चलते रद्द कर दी गई है। क्या अब जवाबदेही तय होगी या फिर क्या शिक्षा मंत्री इस लचर तंत्र की ज़िम्मेदारी लेंगे? वहीं आम आदमी पार्टी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखा, बीजेपी की निकम्मी सरकार में एक भी परीक्षा बिना धांधली और पेपर लीक के संपन्न नहीं हो रही है। इस सरकार से देश के भविष्य को बड़ा नुकसान हो रहा है। देश के करोड़ों छात्र हर रोज निराशा के अंधकार में डूब रहे हैं। केंद्र सरकार ने 14 खरीफ फसलों के मिनिमम सपोर्ट प्राइस यानी एमएसपी बढ़ा दी है। केंद्रीय कैबिनेट ने बुधवार को यह फैसला लिया है। केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव ने बताया कि धान की नई एमएसपी तेईस रुपए कर दी गई है, जो पिछली एमएसपी से एक सौ सत्रह रुपए ज्यादा है। वहीं कपास की नई एमएसपी सात हजार एक सौ इक्कीस रुपए तय की गई है। इसकी एक दूसरी किस्म की नई एमएसपी सात हजार पाँच सौ इक्कीस रुपए तय की गई है, जो पहले से पाँच सौ एक रुपए ज्यादा है। वैष्णव ने बताया कि देश में दो लाख नए गोदाम भी बनाए जाएंगे। तो वहीं तुअर दाल की एमएसपी को पाँच सौ पचास रुपए प्रति क्विंटल और उड़द दाल की एमएसपी को साढ़े चार सौ रुपए प्रति क्विंटल बढ़ाने को मंजूरी दी है। इसके साथ ही मक्का की एमएसपी एक सौ पैंतीस रुपए प्रति क्विंटल और मूंग की एमएसपी एक सौ चौबीस रुपए प्रति क्विंटल बढ़ा दी गई है। कर्मचारी चयन आयोग संयुक्त स्नातक स्तरीय यानी सीजीएल परीक्षा 2024 के लिए 24 जून को नोटिफिकेशन जारी करेगा। उम्मीदवार ऑफिशियल वेबसाइट ssc.gov.in पर जाकर आवेदन कर सकेंगे। एसएससी द्वारा सीजीएल परीक्षा के माध्यम से हर साल केंद्र सरकार के तमाम मंत्रालयों, विभागों और संगठनों में भर्ती के लिए योग्य उम्मीदवारों का चयन किया जाता है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो किसी भी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी या संस्थान से किसी भी स्ट्रीम में ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए। तो वहीं ग्रेजुएशन के फाइनल ईयर या फिर सेमेस्टर की पढ़ाई करने वाले छात्र भी इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। न्यूनतम आयु 18 वर्ष और अधिकतम आयु 27 वर्ष से लेकर 32 वर्ष तय की गई है। वहीं फीस की बात करें तो जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए सौ रुपये फीस निर्धारित की गई है। भारतीय शेयर बाजार ने लगातार दूसरे दिन अपना नया ऑल टाइम हाई बनाया। सेंसेक्स 36 अंक की बढ़त के साथ सतहत्तर हजार तीन सौ सैंतीस के स्तर पर क्लोज हुआ, तो वहीं निफ्टी इकतालीस अंक फिसलकर तेईस हजार पाँच सौ सोलह के स्तर पर बंद हुआ। बैंकिंग और IT shares में तेजी देखने को मिली है। तो वहीं दिल्ली में 10 ग्राम 22 कैरेट सोने की कीमत छियासठ हजार तीन सौ पचास रुपए, तो वहीं 10 ग्राम 24 कैरेट सोने की कीमत बहत्तर हजार चार सौ सत्तर रुपए के आसपास चल रही है। आज खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए आपका अपना हरियाणा का सबसे बेहतरीन news channel CWB Hindi news. नमस्कार। इसी आशा के साथ आपका दिन शुभ रहे।